मीठा बाबा हम सब बच्चों को स्वर्ग में जाने लायक बना रहे हैं। और स्वर्ग में जाने के लिए सबसे पहले हमारी क्या रिक्वायरमेंट है? हम क्या कहते हैं? एवर हेल्दी, एवर वेल्दी और एवर हैप्पी, अर्थात सदा स्वस्थ, सदा समृद्ध और सदा खुश। ये तीन बातें हमारे, हमारा लक्ष्य कहें। और उसमें 21 जन्म, 21 जन्म हुए ना, सतयुग में 8 जन्म, त्रेता में 12 जन्म, तो 20 हुआ। तो एक जन्म कौन सा वाला? एक जन्म ये वाला, इजंट it, है ना? एक जन्म ये वाला। तो इस जन्म में सभी स्वस्थ हैं? जो स्वस्थ हैं वो हाथ उठाएं। सदा स्वस्थ हैं, वेरी गुड। सचमुच हैं स्वस्थ? 100%? स्वस्थ माना क्या? देखो, स्वस्थ शब्द है, आयुर्वेद का शब्द है, ढाई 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 हजार साल पुराना शब्द है। स्वस्थ का जो अर्थ है आयुर्वेद में, स्व माना आत्मा, स्था माना स्थित। तो स्वस्थ कौन है? जो आत्मिक स्थिति में स्थित है वो ही स्वस्थ है। तो आप सभी स्वस्थ हैं? सभी आत्मिक स्थिति में स्थित हैं? सभी आत्मिक स्थिति में स्थित हैं? माताएं सभी स्थित हैं आत्मिक स्थिति में? आप कितना घंटा स्वस्थ रहते हैं? 6 घंटा, 8 घंटा, कितने घंटा? हम्म आपको 24 घंटा। तो हमें अगर 24 घंटा स्वस्थ रहना है तो हमें 24 घंटा ही क्या करना पड़ेगा? 24 घंटा आत्मिक स्थिति में स्थित रहना पड़ेगा। ये पक्का अभ्यास होना चाहिए कि मैं आत्मा हूं। इंग्लिश में स्वस्थ को कहते हैं हेल्दी, है ना? हेल्दी कहते हैं ना। स्पेलिंग है हेल्दी की H E A L T H Y, healthy दो शब्दों से बना है, हील प्लस दाई। दाई माना योर सेल्फ, अर्थात हील योर सेल्फ। जब हम कहते हैं हेल्दी बनो तो इसका अर्थ क्या है? अपने आप को ठीक करो, ठीक है। हमें खुद को स्वयं ठीक करना है, अर्थात खुद को स्वयं आत्मिक स्थिति में स्थित रखना है।
हम बीमार क्यों होते हैं? जब हम गलत सोचते हैं, गलत देखते हैं, गलत बोलते हैं, गलत खाते हैं, गलत सुनते हैं और हाथों से गलत काम करते हैं, ठीक है, है ना, तभी बीमार होंगे ना। और अगर हम ठीक सोचते हैं, ठीक देखते हैं, जो हमें देखना चाहिए, क्या देखना चाहिए हमें? देह को नहीं देखना चाहिए, आत्मा, सब में आत्मा देखना चाहिए, है ना। हम ठीक खाते हैं, जो बाबा ने आहार बताया, सात्विक आहार खाते हैं, समय पर खाते हैं, परमात्मा की याद में खाते हैं, है ना। और ठीक बोलते हैं, ठीक बोलने का अर्थ सबसे मधुर बोलते हैं, सरल बोलते हैं, किसी का दिल दुखाने वाली बात नहीं करते हैं, ठीक है। हाथों से वो कर्म करते हैं जो हमें, जिसकी श्रीमत मिली है। पैरों से वहां चलते हैं जहां हमें जाना है, है ना। तो हमारा क्या होगा, हम स्वस्थ रहेंगे, ठीक है। अगर गलत करेंगे तो बीमार हो जाएंगे। कल भी बाबा ने कहा, बड़ी सुंदर, कल की मुरली सभी ने सुनी थी? कल की मुरली, कल की मुरली जिन्होंने सुनी हाथ उठाए, सबने सुनी। कल की मुरली सुनी ना सभी ने कि आने अभी अभी हॉस्पिटल्स में कितनी भीड़ है, डॉक्टर्स के पास फुर्सत है क्या? डॉक्टर्स के पास लाइन लगी हुई है, बहुत सारे हॉस्पिटल बन गए हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स हो गए हैं, और डॉक्टर्स के बढ़ने से क्या हुआ, बीमारी कम हो गई क्या? बीमारियां और ही बढ़ गई, अर्थात डॉक्टर्स ने बीमारियां बढ़ा दी ऐसे। तो जो जो डॉक्टर बढ़े, बीमारियां भी बढ़ती जा रही हैं ना। और आने वाले समय में बीमारियां और बढ़ती जानी है। शायद आपको पता हो, आज हम आपसे यही डिस्कस करेंगे कैसे हम अपने तन को स्वस्थ बनाएं, कैसे अपने मन को स्वस्थ बनाएं, और खाली अपने मन को नहीं, क्योंकि बाबा ने जैसे कल कहा, आने वाले समय में ये डॉक्टर जो डॉक्टर्स फेल हो जाएंगे, हॉस्पिटल्स फेल हो जाएंगे। आप जैसे अभी हॉस्पिटल्स में भीड़ है, आपके सामने भीड़ लगनी है, आपके सामने बहुत सारे पेशेंट्स आने हैं, इमरजेंसी पेशेंट्स आने हैं, आप सबके सामने भीड़ लगनी है। जहां जहां आप रहते हैं, अगर आप में से कितने ब्रह्मा कुमार होंगे, कितनी ब्रह्मा कुमारी होंगे वहां पर? अगर पॉपुलेशन पचास हजार है तो कितने होंगे वहां? तीन चार होंगे, पांच होंगे, है ना। पांच लाख है तो वहां दस, पंद्रह, बीस, पचास, सौ होंगे। तो समझ लीजिए आपके सामने पांच हजार लोग आपके सामने लाइन में लगने वाले हैं, ठीक है, हर हर एक के सामने। तो आप पांच हजार को आपको ठीक करना पड़ेगा ना, हम्म करेंगे ठीक आप? पर बाबा ने कहा कि आप कौन सी विधि से करना है? परमात्म विधि से। हम्म कौन सी विधि से? परमात्म विधि से सिद्धि स्वरूप बनना है।
तो उसकी तैयारी कैसे करें, जो कल की मुरली थी उसी पे क्लास है, समझिए, ठीक है। अल्पकाल के साधन बाबा ने कहा दवाइयों के द्वारा, ऑपरेशन के द्वारा अल्पकाल की सिद्धि मिल जाती है, किंतु आपके पास कौन सी पावर है? वो साइंस की पावर है। आपके पास कौन सी पावर है? साइलेंस की पावर, पवित्रता की शक्ति। तो उसके द्वारा कैसे ठीक करेंगे, आज उसको हम वैज्ञानिक दृष्टि से देखेंगे कि कैसे हम उन शक्तियों का प्रयोग कर करके अपने पहले अपने आप को स्वस्थ बनाएं, फिर अपने अंदर इतनी शक्तियां भर लें, अपने अंदर इतनी सिद्धियां भर लें कि हम दूसरों को भी स्वस्थ बना सकें, बिना हाथ लगाए, बिना ब्लड टेस्ट कराए, बिना एक्सरे कराए, है ना, बिना सीटी स्कैन, बिना एमआरआई कराए, ठीक है। कर सकते हैं? ऐसा हो सकता है? जो समझते हैं ऐसा हो सकता है वो हाथ उठाओ, पूरा हाथ उठाओ ना। जो समझते हैं ऐसा नहीं हो सकता है वो हाथ उठाएं, कि डॉक्टर्स की आवश्यकता पड़ेगी पड़ेगी, ऐसा जो हाथ उठाएं। नब्ज भी नहीं देखनी है आपको, ठीक है, इससे भी ऊपर जाना है, नब्ज से भी ऊपर जाना है ना। तो मैं आपसे अभी वही विधि डिस्कस करूंगा, बिना नब्ज देखे, बिना किसी को हाथ लगाए, बिना गोली खिलाए, ठीक है, कैसे आपको वो परमात्मा विधि से सिद्धि प्राप्त करनी है, ठीक है। सभी तैयार हैं सीखने के लिए? हम्म चलिए दो मिनट फिर इसके लिए योग करें, फिर उसके बाद डिस्कस करें। ओम शांति। मीठे बाबा ने जो समय समय पर साकार मुरली में और अव्यक्त मुरलियों में बहुत सारे इशारे दिए हैं कि किस विधि द्वारा हम स्वयं भी स्वस्थ रह सकते हैं और दूसरों को भी स्वस्थ बना सकते हैं, तो उन्हीं के आधार पर मैं आपसे कुछ अभी बातें रूरिहन करेंगे। हम सभी चाहते हैं कि बाबा को दिल से सदा याद करते रहें। सभी चाहते हैं निरंतर याद करते रहें, चाहते हैं सभी, किंतु क्या सदा सदा याद रह पाती है? जिनकी याद सदा रह पाती है वो हाथ उठाएं, हाथ उठाएं। सदा जब चाहे एक सेकंड में बाबा के पास जा सकें, ऐसे बच्चे हाथ उठाएं, कोई है ऐसे हाथ उठाओ। अच्छा, मेजॉरिटी नहीं कर सकते हैं, कारण क्या? क्योंकि इसी में ये विधि समाई हुई है। इसको हम थोड़ा सा वैज्ञानिक विधि से देखेंगे। देखिए, जब एक छोटा बच्चा होता है, बिल्कुल छोटा सा बच्चा, एक महीने का बच्चा समझिए, तो जो आत्मा के सात गुण हैं बच्चे के चेहरे से नजर आते हैं आपको? बताएं, नजर आते हैं?
एक मही एक मास के बच्चे से आत्मा के सात गुण जो है नजर आते हैं क्या नहीं आते हैं? ज्ञान, बच्चा ज्ञानी लगता है शक्ल से, पवित्र लगता है, शांति उसके अंदर होती है, सबसे प्रेम करता है ना, बच्चा बहुत पवित्र लगता है ना देखने से, और ज्ञानी भी लगता है, जैसे ना अंदर से कुछ सोच रहा है और अंदर से जैसे स्थित है, सोल कॉन्शियस है, है ना, पवित्र भी है, ज्ञान, प्रेम, शांति भी है। भूख भूख जब तक भूख नहीं लगता तो रोएगा नहीं, शांत खेलता रहेगा। प्रेम भी है, सुख भी है, आनंद भी है, आनंद में भी रहता है, शक्तियां भी उसके, परखने की शक्ति भी है, निर्णय करने की शक्ति भी है, विस्तार को सार में लाने की शक्ति भी है, समेटने की शक्ति भी है, सहन करने की शक्ति भी है, सामना, समाना, सहयोग, सब कुछ उसके अंदर है। सातों गुणों का स्वरूप है। बच्चा जैसे थोड़ा थोड़ा बड़ा होता है, देखिए आत्मा एक पॉइंट ऑफ लाइट है ना, ज्योति बिंदु है। मैं आपसे बहुत सिंपल सिंपल भाषा में बातें करूंगा। आत्मा एक ज्योति बिंदु है, हाँ बोलो हाँ कि ना, है ना। तो सूरज जैसे एक गोल पिंड है, गैसों का बना हुआ पिंड है, उसमें गैसें जलती रहती हैं, तो सूरज से दो चीज निकलती हैं, लाइट और गर्मी। सूरज के अंदर लाइट और गर्मी है, है ना, अंदर है तभी बाहर निकलती है। ऐसी आत्मा में मन, बुद्धि और संस्कार हैं, किंतु बाहर भी निकलते हैं उसके, उसका असर बाहर भी है। तो जैसे मन, सबसे पहली शक्ति जो है आत्मा की वो क्या है? बुद्धि। सूरज, अगर आप सूरज के आसपास देखें तो सूरज के आसपास एक हेलो नजर आता है। तो सबसे पहले है बुद्धि, फिर है मन, और मन के बाहर क्या है? संस्कार। ठीक है, संस्कार क्या है? जो चीज हम बार बार करते हैं वो हमारा संस्कार बन जाता है। और संस्कार हमारी आंखों से, जो हम मुख से बोलते हैं उससे, कानों से, जो हम सुनना पसंद करते हैं, जो हाथों से कर्म करते हैं, इनसे पता लगता है। जैसे कि कोई आदमी स्मोकिंग बार बार करता है तो उसे क्या कहते हैं? स्मोकर। नहीं, कोई आदमी ड्रिंक करे तो उसे, उसे अल्कोहलिक कहते हैं। जो आदमी क्रोध करे बार बार उसे क्या कहते हैं? क्रोधी कहते हैं। संस्कार से आदमी पहचाना जाता है। कोई आदमी आपके पास आने वाला है पहले से, तो आपको उसके संस्कार पहले से पता लग जाते हैं। उसकी ये आदमी आ रहा है, इसकी ये ऐसे ऐसी ऐसे ऐसे संस्कार हैं, ऐसे ऐसे उसकी आदतें हैं। संस्कार को दूसरी भाषा में आदत भी कहते हैं, हैबिट्स भी कहते हैं। ठीक है, तो जब छोटा बच्चा एक साल का, एक महीने का है, दो महीने, तीन महीने का है, जैसे ही बच्चा थोड़ा सा बड़ा होता है तो माँ क्या कर, माँ क्या कहती है बच्चे को? माँ कहती है पिता बेटा तुम्हारा ये, उसको समझ नहीं आती है, फिर भी उसके सामने बोलती रहती है ये तुम्हारे पापा हैं, ये तुम्हारा भाई है, ऐसा बोलती है ना। और नहीं तो बच्चा क्या, बच्चा बच्चा क्या समझता है? हर औरत को अपनी माँ समझता है।
नहीं ऐसा, उसके लिए उसके लिए खास फर्क नहीं है, सबको अपना पापा समझेगा, है ना। जैसे जैसे एक ही जैसे होंगे ना, सबको ऐसा समझे, सबको भाई समझेगा। कि तो फिर माँ बताती है ये तुम्हारा भाई है, ये तुम्हारा भाई नहीं है। माँ बताती है तुम्हारा ये पापा है, ये तुम्हारे अंकल हैं, है ना। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है तो बुद्धि में कौन आके बैठ गया? बुद्धि में सबसे पहले माँ आके बैठते बैठ जाती है, ठीक है। जब एक महीने का बच्चा है तो उसके अंदर माँ नहीं बैठी हुई बुद्धि में, बुद्धि में तो सिर्फ वो आत्मा है और परमात्मा की याद, उसको समझ जो भी है, जो उसने विक्रम विनाश किए हैं गर्भ जेल में रह करके, उसके बाद उसका मन क्लियर है, बुद्धि में कोई नहीं है। किंतु अभी जो है बुद्धि में कौन बैठ गया आकर के? माँ आ गई, फिर उसके पिताजी या पापा आ गए, फिर उसके भाई बहन आ गए, है ना। अब दो से ग्यारह साल की उम्र आदमी बच्चा जो है पैसिवली रिसीव करता है सारी बातें। जो उसकी माँ कहती है ये अच्छा है उसको अच्छा मान लेता है, ये बुरा है इसको बुरा मान लेता है। बच्चे वहां नहीं जाना, बच्चे ऐसा नहीं करना। उसके पापा कहते हैं बेटा तुम ऐसे नहीं करना, ऐसा नहीं करना। फिर स्कूल में जाने के बाद टीचर आती, पांचवी क्लास में जब पाँच साल का होता टीचर उसके बुद्धि में बैठ जाता, फिर टीचर कहता है ऐसे करना ऐसे नहीं करना। फिर उसके दोस्त हैं उसको बताते हैं ऐसे करना ऐसे नहीं करना, है ना। तो अब हमारी बुद्धि में कौन बैठ गया आकर के? माँ, बाप, टीचर, भाई बहन और दोस्त। ग्यारह साल की उम्र तक हम वही देखते हैं जो हमें दिखाया जाता है, जो माँ ने देखना सिखाया, सिखाया है, बाप ने देखना सिखाया है, टीचर ने देखना सिखाया है। हम सब, हमारी जो लिमिटेड विजन हो जाती है। और ग्यारह साल के बाद जब उसके बॉडी में हार्मोन निकलने शुरू होते हैं, जिससे बच्चा थोड़ा बड़ा बड़ा होने लगता है, फिर वो अपने आप को पहचानने लगता है, फिर इन आंखों से देखना शुरू करता है। ठीक बात है। ग्यारह साल तक क्या देख रहा था वो? जो उसके माँ बाप ने दिखाया, जो उसके टीचर ने दिखाया। फिर ग्यारह साल की उम्र के बाद इन आंखों से देखना शुरू करता है। तो इन आंखों के बीच में और बुद्धि के बीच में क्या मन है, है ना। मन में क्या है? मन में स्मृतियां हैं, मन में एटीट्यूड्स हैं, वृत्ति है, मन में भावनाएं हैं और मन में संकल्प है। ये चार चीजें मन में है। आत्मा यहां बैठी है और मन के द्वारा सारे, मन के थ्रू सारी बॉडी में अपनी शक्तियां भेजती रहती है। आत्मा से सात सात शक्तियां निकलती रहती हैं, जिनका नाम मैंने बताया अभी, ज्ञान, पवित्रता, शांति, प्रेम, सुख, आनंद और शक्तियां। आठ शक्तियां होती हैं, ठीक है। और ये आठों शक्तियां आत्मा से निकल करके सारी बॉडी में फैलती रहती हैं।
अगर ये आत्मा निकल जाए तो शरीर काम करता है क्या? आंखें देखेंगी, मुख बोलेगा, कान सुनेंगे? नहीं सुनेंगे ना। मतलब अर्थात आत्मा है तो सब कुछ चल रहा है, आत्मा नहीं है तो सब बंद हो जाता है। ब्रेन में जो सेंटर्स है वो भी काम करना बंद कर देते हैं। तो आत्मा की जो सात सात गुण हैं या सात शक्तियां हैं, सात ऊर्जाएं हैं, वो सात एनर्जीज हैं जिससे आत्मा इस शरीर को चला रही है, और जाति मन के थ्रू है। तो मन में अभी हमारे, जब बच्चे के मन में अभी क्या आ गया स्मृति में, कुछ बातें ठीक हैं, कुछ बातें मतलब जो मन में स्मृति में जो बस गई, जो माँ बाप ने बताई, वृत्ति में हमारी वैसी वृत्ति बन गई, वैसे हमारी भावना है, वैसे हमारे संकल्प बन गए। अब एनर्जी जो है उसके थ्रू बहेगी, ये ऐसा बहेगी जैसे सपोज माँ ने कहा कि एक किसी के बारे में बताया कि बच्चे ये जो है इससे आप बात करो, है ना, वो उससे बात करेगा, बच्चे ये खराब आदमी इससे बात नहीं करना। तो जब जिससे बात करेगा उससे तो उसके अंदर शांति पैदा होगी, प्रेम पैदा होगा, प्रेम यहाँ से निकल के हमारे बॉडी में जाएगा, है ना। किंतु जिस जिसके जिससे वो जिसके कहा ये खराब है, उसके उसको देखकर उस, उस, उससे बात करेगा तो क्या क्या फीलिंग आएगी उसको? अशांत हो जाएगा, प्रेम की फीलिंग नहीं रहेगी। तो कभी तो वो उसके अंदर फ्लो होता है एनर्जी का, कभी नहीं होता है। ठीक बात है। अब ये जो सात गुण आत्मा के हैं, इन सातों गुणों से आत्मा हमारी पूरी बॉडी को नरिशमेंट मिल रही है आत्मा से। अगर ये सात गुण बॉडी के हर अंग को चाहिए ही चाहिए, कि तो एक गुण स्पेशल है बॉडी के हर अंग के लिए। जैसे ब्रेन के लिए क्या चाहिए? ज्ञान चाहिए। जितना ये ज्ञान है, मैं आत्मा हूं, ज्ञान चार बातों का है, A B C D. A माना आत्मा, बी माना बाबा, सी माना साइकिल और डी माना ड्रामा। जितना ये ज्ञान क्लियर है, मैं आत्मा हूं, मैं परमात्मा की संतान हूं, बाकी भी सब आत्माएं हैं, और हम पहले पावन थे, सतो प्रधान थे, हम सदा स्वस्थ थे, अभी फिर बन रहे हैं, और संसार में हर आत्मा का अपना अपना पार्ट है, उतना हमारा ब्रेन अच्छा काम करता है। अगर हमारे मन में ये रहे कि मैं तो हिंदू हूँ, मैं तो मुसलमान हूँ, मैं तो ये हूँ, मैं तो बहुत अनुभवी हूँ, तो हमारा ब्रेन उतना कमजोर, कम काम करेगा। हम अच्छे अच्छे कार्य नहीं कर सकते हैं, हम झगड़े में ही रहेंगे। जैसे हिंदू हिंदू के बारे में बात करता रहेगा, मुसलमान मुसलमान के बारे में बात करता रहेगा, डॉक्टर अपने आप को समझे डॉक्टर के बारे में बात करता रहेगा, हम नई रिसर्च नहीं कर सकते, नया नया कार्य नहीं कर सकते। जो साइंटिस्ट होते हैं, बड़े बड़े रिसर्च करने वाले होते हैं, वो उनके मन में इस बातों से ऊपर होते हैं। वो अपने आप को आत्मा नहीं कहते, किंतु सबको अपने आप को एक इंसान समझते हैं और सबको बराबर समझते हैं। जैसे हमारे डॉक्टर जो हमारे ना जो राष्ट्रपति हैं, हैं तो मुस्लिम, किंतु क्या अपने आप को मुस्लिम समझते हैं? तभी तो अगर वो अपने आप को मुस्लिम समझते रिसर्च कर सकते थे? नहीं कर सकते थे। तो जो इन बातों से ऊपर होते हैं वो अच्छी अच्छी रिसर्च कर सकते हैं, अच्छे अच्छे कार्य कर सकते हैं, उतना ही उनका दिमाग अच्छा कार्य करता है, ठीक है। और पवित्रता से हमारी जो आंखें हैं, नाक है, मुख है, कान है, त्वचा है, बीमारी से लड़ने की शक्ति है, इम्यून सिस्टम, वो नरिश होता है। शांति से हमारे लंग्स नरिश होते हैं। आत्मा जो है शांति से लंग्स को नरिश करती है। जितना हमें शांति में हम होते हैं उतनी हमारी सांस गहरी होती है और आराम से सांस चलती है। जितना हम जल्दी में और चिंता में होते हैं उतनी सांस हमारी फास्ट चलती है। हमें जो है सांस गिन करके मिलते हैं, श्वास गिन के मिलते हैं हमें, उम्र साल गिन के नहीं मिलते हैं उम्र में। कोई ये नहीं होता कि आप साठ साल जिएंगे, सत्तर साल जिएंगे, हमें श्वास गिन करके मिलते हैं। उन श्वासों को हम चाहें तो जल्दी खत्म करें, चाहें तो लंबा समय तक यूज करें। सपोज मैं आपको अपनी एग्जाम्पल जैसे लूं, मान लीजिए मेरे को अभी पाँच साल किसी ने कहा पाँच साल आप जिएंगे, ठीक है, और पाँच साल अगर मैं जल्दी में, चिंता में, गुस्सा में रहूं, क्रोध में रहूं, तो क्या होगा? गुस्से में, जल्दी में, चिंता में श्वास कैसे चलते हैं? फास्ट चलते हैं। नॉर्मल श्वास एक मिनट में बारह बार आता है। जल्दी, चिंता और गुस्से में बीस बार श्वास आता है, बाईस बार भी श्वास हो जाता है। तो अगर मैं श्वास एक मिनट में बारह बार, बीस, बारह बजाय की बारह की बजाय बीस बार लूं तो क्या होगा? वो पांच साल कितने दिन में खत्म हो जाएंगे? तीन, तीन साल में खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो मेरी उम्र घट गई ना, पांच से कितनी हो गई? तीन साल हो गई। और अगर मैं बहुत शांत रहूं, प्रेम से रहूं, सबसे मीठा बोलूं, खुश रहूं, तो मेरी सांस कितनी चलेगी? एक मिनट में छह बार। ये हमने रिसर्च करके देखी है, डीआरडी के साथ कोलैबोरेशन जो किया था हमने, तो उसमें एक कोलैबोरेशन में रिसर्च करके देखा कि जब हम राजयोग में होते हैं, मैं आत्मा हूँ स्थिति में स्थित रहते हैं, तो हमारी श्वास एक मिनट में छः बार, पाँच बार, सात बार ऐसे चलती है। तो अगर मेरी श्वास की गति पाँच छः बार हो जाती है तो मैं कितने दिन, कितने, मेरी उम्र कितनी रहेगी?
पांच की बजाय दस साल, नहीं, पहले बारह बार ले रहा था नॉर्मल, अभी मैं पांच की बजाय छः, बारह की बजाय छह बार लेता हूं एक मिनट में सांस, तो कितना हुआ? वही सांस कितनी देर में खर्च होंगे? दस साल चलेंगे। तो मेरी उम्र कितनी बढ़ गई? पांच साल बढ़ गई ना। तो इसे कहते हैं योग बल से आयु की प्राप्ति होती है, ठीक है। तो ऐसे हमारी जो आत्मा, मैं आत्मा हूं, अपने लंग्स को शांति के द्वारा नरिश कर रही हूं। जल्दबाजी नहीं, कोई चिंता नहीं, कोई एकदम मस्त। और सब कुछ तो मिला है ना, पाना था सो पा लिया, काम क्या बाकी रहा, है ना। जब हम इजी लाइफ में जी रहे हैं तो हमारे हमारी जो श्वास बहुत आराम से चलेगी। हार्ट, प्रेम गुण जो है वो आत्मा के अंदर जो प्रेम है उससे हार्ट नरिश होता है। जितना आजकल रिसर्च के द्वारा पता लगा है, जितना प्रेम दिल में बहता है उतना ही हार्ट की नसों में खून बहता है। जो मनुष्य अपने को ऐसा महसूस करते हैं उनको कोई प्रेम नहीं करता है, उनकी हार्ट की नसें सिकुड़ जाती हैं, ब्लॉक हो जाती हैं। और आज ये बहुत प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। आज लोग फील करते हैं कि मुझे प्रेम करने वाला कोई नहीं है, सब मतलब का प्रेम करने वाले हैं। ऐ सुरक्षा की भावना महसूस सबके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इसलिए एलआईसी वाले बहुत पैसा कमा रहे हैं, इंश्योरेंस वाले, है ना? नहीं, सबसे ज़्यादा इनकम किसकी है आज? इंश्योरेंस कंपनीज की, है ना। तो प्रेम का केंद्र क्या है? और वैसे भी दिखाते किसको हैं प्रेम? हार्ट का, हार्ट को क्या दिखाते हैं, दिल को क्या दिखाते हैं? लव का कनेक्शन जोड़ते हैं ना, किसी का नाम लिखेंगे फिर बीच में हार्ट दिखाएंगे, फिर दूसरे का नाम लिखेंगे, है ना। So and so loves so and so, तो बीच में हार्ट दिखाते हैं। तो प्रेम जो है उसका कनेक्शन हार्ट से है। कौन सा प्रेम? निस्वार्थ प्रेम, त्याग वाला प्रेम, Spiritual लव, फिजिकल लव नहीं। खुशी का कनेक्शन, आत्मा खुशी से हमारे पेट को नरिश करती है, आंतों को नरिश करती है, लीवर को नरिश करती है। तो जितना खुशी हमारे जीव, कहते हैं ना भाई, खुशी जैसी खुराक नहीं। अगर आप खुश हैं तो बहुत खाना, रूखा सूखा खाना भी आपको ताकत दे देता है, दे देता है। अगर आप चिंता में हैं, टेंशन में हैं, दुख है मन में कोई, तो खाना खाएंगे तो खाना पचेगा नहीं, उससे गैस बन जाएगी, एसिड बन जाएगा। फिर हमारा जो छठा गुण है वो आनंद है आत्मा का। आनंद, आनंद से आत्मा जो हमारी ग्लैंड्स है ना, पिट्यूटरी ग्लैंड है, endo hormonal glands, pituitary gland है, थायराइड ग्लैंड है, पेनक्रियाज है, एडिनल्स हैं, जो हमारी हार्मोनल ग्लैंड्स हैं, उनको नरिश करती है।
और हार्मोन्स का काम है सारी बॉडी में हार्मनी पैदा करना। ऐसे रस हैं जो हमारी पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलते हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड बॉडी की मास्टर ग्लैंड है। इसमें से हार्मोन निकलते हैं दो से छः के छः बजे के बीच में। चार से पाँच इसका मुख्य समय है। चार से पाँच ये हार्मोन निकलते हैं, मतलब मुख्यतः सुबह। और इसका, इस हार्मोन निकलने का कारण कनेक्शन किससे? आनंद से है। जितना हम आनंद में होते हैं उतना ये हार्मोन बैलेंस में निकलते हैं। जैसे किसी शहर में अगर पानी चार से पांच आता हो और उस समय आप सोते रह जाओ, मोटर ना लगी हो घर में, तो क्या होगा? आप उठेंगे तो पानी तो चला गया, फिर क्या करेंगे आप? आपको नहाना भी है, स्नान करना है ना, पानी पीने के लिए भी चाहिए, खाना बनाने के लिए भी चाहिए, फिर क्या करेंगे आप? बाल्टी लेके क्या करेंगे? पड़ोस में जाएंगे कि एक, एक बाल्टी पानी दे दीजिए, हमें स्नान करना है। फिर खाना खाने का समय आया, फिर एक बाल्टी पानी दे दीजिए, फिर एक बाल्टी पानी दे दीजिए, ऐसे मांगते मांगते रहते हैं सारा दिन। तो ऐसे ही ब्राह्मणों का, ब्राह्मणों की बात है। अगर इसलिए अमृत वेला बनाया गया चार से पांच। अगर चार से पांच का समय हमने आनंद स्वरूप स्थिति में बैठ गए, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, है ना, कौन सी स्थिति में बैठना है? आनंद स्वरूप स्थिति में बैठना है। अगर आनंद स्वरूप स्थिति में बैठे तो पिट्यूटरी ग्लैंड से हार्मोन निकलेंगे पूरी बॉडी को। ये मास्टर ग्लैंड है बॉडी की, एकदम आत्मा के नीचे। चौबीस घंटे के लिए सप्लाई मिल गई तो चौबीस घंटा आप फ्रेश रहेंगे, कोई चिड़चिड़ापन, कोई गुस्सा, कोई टेंशन, कोई थकावट फील नहीं होगी। अगर चार से पांच आप सो गए तो तो हार्मोन निकलेंगे नहीं, निकलेंगे तो इम्बैलेंस निकलेंगे, इनएडिक्वेट अमाउंट में निकलेंगे, कम मात्रा में निकलेंगे, कोई कम कोई ज्यादा निकलेगा। फिर क्या होगा? सारा दिन थकावट, सारा दिन अशांति, चिड़चिड़ापन, है ना। फिर क्या करते हैं हम सारा दिन क्या करते हैं? वो तो पानी लेके घूम, पानी, पानी के लिए बाल्टी लेके घूमते हैं, हम क्या करते हैं? कटोरा लेके, है ना, कटोरा लेके थोड़ा सा, थोड़ा सा ज्ञान दे दो जी, है ना, थोड़ी सी पवित्रता, मेरे मन बहुत पवित्र विचार चल रहे हैं, कोई थोड़ी पवित्रता दे दो, थोड़ी शांति दे दो, नहीं मेरा मन बहुत अशांत है भाई साहब आप थोड़ा सा प्रेम दे दो मुझे, है ना, नहीं थोड़ी सी क्या दो, थोड़ा सुख दे दो, थोड़ा सा आनंद दे दो, थोड़ी सहन करने की शक्ति दे दो, है ना। कभी किसी के सामने, कभी किसी से मांगते हैं ना, भगवान से मांगते हैं या मनुष्यों से मांगते हैं। जो चार से पांच, जो इसलिए क्या कहा गया, चार से पांच जो सोता है वो उसका भाग्य भी सो जाता है, है ना। जो चार से पांच पक्का आनंद स्वरूप स्थिति में अमृत वेला करते हैं, वो हाथ उठाओ, पक्का।
ठीक है, तो आज से क्या करेंगे आप? कल से मॉर्निंग में, इसलिए महत्व है 4 से 5 आनंद स्वरूप स्थिति में बैठना, तो आपके 24 घंटे के लिए सारे हार्मोन्स निकल जाएंगे बैलेंस में। और 24 घंटा आप ऐसा फील करेंगे जैसे नेक्स्ट 24, जब तक चार, अगला 4 बजेगा तब तक आप फ्रेश महसूस करेंगे, ज्ञान से भरपूर ज्ञान की स्थिति बनी रहेगी। मैं आत्मा हूं, आपको बार बार याद नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक याद बनी रहेगी। पवित्रता अंदर पवित्र संकल्प चलेंगे। पवित्रता क्या होती है, लाइट का ताज महसूस होगा सारा दिन। आंखों से पवित्रता के वाइब्रेशन निकलेंगे, मुख से शांति के बोल निकलेंगे, शांति मन में महसूस होगी, शांति धाम दूर नजर नहीं आएगा, एक सेकंड की दूरी पर शांति धाम रहेगा। तो जिसने एक घंटा आनंद स्वरूप स्थिति में अमृत वेला किया उसका क्या होगा? 24 घंटा अच्छा जाएगा। जिसने मिस किया या जिसने आनंद स्वरूप स्थिति के बजाय सिर्फ सुख स्वरूप स्थिति का अनुभव किया उसका भी नहीं होगा, ठीक है। जिसने खाली प्रेम स्वरूप का किया उसका भी नहीं होगा, ठीक है, कम होगा। कोई शांत स्वरूप में चला गया तो उसका तो बिल्कुल ही नहीं होगा, ठीक है, है ना। तो इसलिए आनंद स्वरूप मतलब आनंद, आनंद कभी आएगा जब आत्मा परमात्मा के साथ लवलीन हो जाए, तभी तो आनंद आएगा ना। मिलन के बगैर तो आनंद आ नहीं सकता है। आत्मा और परमात्मा के मिलन में ही आनंद आएगा। तो ये हमको पक्का करना है, ठीक है। और उससे बहुत सारी बीमारियां ठीक हो जाएंगी, क्योंकि हार्मोन्स का काम ही सारी बॉडी में हार्मनी पैदा करना है, सामंजस्य स्थापन करना है, आपस में दोस्ती कराना, अंगों की दोस्ती कराना है। और शक्तियां जो हैं, जैसे कि ये हड्डियां जो हैं हमारी बॉडी में, जो बोन्स हैं, जॉइंट्स हैं, मांस है, अगर ये ना होता, बोन्स जॉइंट्स ना होते तो हम क्या होते? ऐसे शक्ल होती क्या? हम क्या होते सोचो। अगर हमारे अंदर हड्डियां ना होती, मसल्स ना होती, बोन्स ना होती, क्या होते हम? एक मांस का गोल गोल गेंद होते नहीं, जो लुढ़कता रहता नहीं, शक्ल होती क्या? तो जैसे हड्डियां और मसल्स हैं हमारी, जॉइंट्स हैं हमारी, हमारी हर इंसान का फ्रेमवर्क है, है ना, ढांचा है, उसके बगैर इंसान इंसान नहीं है। ऐसी जो आठों शक्तियां हैं, परखने की शक्ति, राइट रॉन्ग को परखने की शक्ति, मैं आत्मा हूं ये भी आत्मा है ये परखने की शक्ति, मेरा पिता परमात्मा शिव है ना कि श्री कृष्ण है, है ना, ना कि राम है, ना कि हनुमान है, ये परखने की शक्ति।
है ना। माया रावण को परखने की शक्ति, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार को परखने की शक्ति, ये मेरे दुश्मन है। इन विकारों ने मुझे आदि मध्य अंत दुख दिया है, किसी और ने दुख नहीं दिया है। काम विकार ने मुझे आदि में, आदि में ना संगम आदि है, इस काम विकार ने मुझे आदि परमात्मा के आने के बाद भी मुझे मिलन का सुख नहीं लेने देता है। मन में अगर संकल्प चलते हैं तो मिलन का मैं अनुभव नहीं कर सकता परमात्मा से। मध्य में दुख दिया है, इसी विकार के कारण मैं सतयुग से स्वर्ग से नरक में आ गए हम, नहीं आए, इसी विकार कारण आए ना। और अंत में जब जब कलयुग का अंत था तो हमारी क्या हालत थी? पशु समान जीवन हो गया था। हमारी दृष्टि कहां कहां नहीं भटकती थी। तो आदि में दुख दिया, आदि में दुख दिया, मध्य में दिया और अंत में दिया, है ना। क्रोध विकार ने हमें क्या कहां से कहां बना दिया, आदि मध्य अंत दुख दिया। लोभ ने आदि मध्य अंत दुख दिया, है ना। ये विकार मुझ आत्मा के शत्रु हैं, ये परखने की शक्ति, और इन विकारों के कौन कौन से रूप हैं उनको जानने की शक्ति, है ना। समय को परखने की शक्ति, ये समय कौन सा समय चल रहा है, संगम का समय, अंत का भी अंत है, है ना। इस समय हर सेकंड हर श्वास मुझे देह और देह के सर्व संबंध को भूल के अपने को आत्मा निश्चय करके, अशरीरी आत्मा निश्चय करके परमात्मा को याद करना है। क्यों याद करना है? क्योंकि परमात्मा की याद से ही जो तिरसठ जन्म मैंने पाप किए हैं वो विकर्म विनाश होंगे और उससे मैं पावन सतो प्रधान बन के घर जा सकती हूँ बाप के साथ आत्मा। और ये समय ही मिलन मनाने का समय, आत्मा और परमात्मा की। तो ये समय को परखने की शक्ति, निर्णय करने की शक्ति। मेरा तो एक शिव बाबा दूसरा ना कोई, ये निर्णय पक्का कर लो, है ना। विस्तार को सार में लाने की शक्ति, सार को विस्तार में लाने की शक्ति नहीं, छोटी सी बात के बड़ी बात बनाना, है ना। छोटी सी बात का बड़ी बात बनाते हैं, बड़ी बात का छोटा छोटा करते हैं। बाबा ने अभी सिखाया हमें, कितनी भी बड़ी बात हो जाए उसको छोटा कर दो, सार में ले आओ। समेटने की शक्ति, सहन करने की शक्ति, सामना समाना और सहयोग करने की शक्ति, ये आठ जो शक्तियां हैं, इन आठों, ये आठों शक्तियां हमारी फ्रेमवर्क हैं। इनसे हमारी हड्डियां, जॉइंट्स, मसल्स सब नरिश होती हैं, इनसे बनती भी हैं और नरिश भी होती हैं। जब इन शक्तियों की कमी होती है तो हमारे जॉइंट्स में दर्द होती है, हड्डियों में, गर्दन में। गर्दन का मतलब क्या है? फ्लेक्सिबिलिटी, है ना। घुटनों का मतलब क्या है? इन जॉइंट्स का मतलब क्या है? विस्तार को सार में लाने की शक्ति, ठीक है। स्पाइन का क्या मतलब है? समेटने की शक्ति, है ना। नहीं, ये इसका क्या मतलब है? सहयोग करने की शक्ति, है ना।
ये इन वाले जॉइंट्स का क्या मतलब है? सहन करने की शक्ति है ना, यहाँ से भी सहन करते हैं ना। जब कोई सहन, कोई बात सहन नहीं होती तो क्या होता है? सिर में दर्द हो जाता है ना, ये मसल्स है ना यहाँ की, वो टाइट हो जाती हैं। सामना करने की शक्ति, समाने की शक्ति, ये जो ये जो वाले जॉइंट्स ना, है ना। तो एक एक जॉइंट का एक्चुअली इसकी बहुत गहराई में जाए तो एक एक जॉइंट, एक एक हड्डी, एक एक बोन का कनेक्शन इन शक्तियों के साथ है। तभी आपने देखा होगा जिनको हड्डियों में दर्द होता है, भले आप कितनी गोली खा लो, कितनी कैल्शियम गोली खा लो, थोड़े दिन दर्द ठीक होता है, फिर शुरू हो जाता है। अगर हम उन शक्तियों का प्रयोग करें अपने जीवन में तो वो जॉइंट ठीक हो सकते हैं। और सातों गुण मिलकर के हमारी हर सेल में से गंदगी, टॉक्सिन्स, जहरीले पदार्थ बनते हैं, तो पसीने के रूप में, यूरिन के रूप में और स्टूल के रूप में वो बाहर निकलते हैं। तो सातों गुण मिलकर के हमारी बॉडी से हर हर सेल से जहरीले पदार्थ पसीने के रूप में और यूरिन के रूप में किडनी के द्वारा और आंतों के द्वारा बाहर निकल जाते हैं। तो इस तरह से हमारी बॉडी जो है आत्मा चला रही है मन के थ्रू पर। ये सातों शक्तियां मन के थ्रू जाती हैं। जैसे कि हम प्रेम की बात करें, अब आत्मा यहाँ है, प्रेम आत्मा से निकल रहा है और हार्ट में उसे पहुंचना है। कैसे पहुंचेगा? पहली बात तो स्मृति के थ्रू पहुंचे। पहली तो बात है स्मृति। अब प्रेम यहां से निकला स्मृति के थ्रू। अगर मेरे मन में स्मृति ऐसी है, कोई किसी को प्रेम नहीं करता, कोई मुझसे प्रेम से बात करता है, है ना, या मुझे ज्ञान सुनाया जाता है कि परमात्मा प्यार का सागर है। हम रोज मुरली में सुनते भी हैं, परमात्मा प्यार का सागर है, है ना? हम परमात्मा प्यार के अधिकारी हैं। क्योंकि मेरी स्मृति में जब मैं छोटा था, दो साल का, पाँच साल का था, तो मेरी स्मृति में ये बैठा हुआ है, सब मतलब का, माँ ने बताया था ये दुनिया में सब बहुत मतलब का प्रेम होता है, है ना। अनुभव भी किया कभी जीवन में कि सब मतलब का है। तो स्मृति में तो ये बैठा हुआ है, अनुभव भी है और वो बताया भी हुआ है। तो कितना भी मैं सुनता हूं मेरे अंदर जाता नहीं है, हार्ट तक नहीं पहुंचता है, रास्ते में ब्लॉकेज है, स्मृति में ब्लॉकेज है। सुनना अच्छा लगता है, किंतु जैसे ही हम बाहर निकले फिर वापस उसका इफेक्ट नहीं होता है। मेरी वृत्ति में ब्लॉकेज है, एटीट्यूड नहीं है प्रेम के प्रति। कोई प्रेम करता तो लगता है शायद ये मतलब से मुझे कर रहा है, इसका कोई मजरूर मतलब होगा मेरे साथ। कोई निस्वार्थ भी करे तो उसका विश्वास नहीं होता, कोई निस्वार्थ प्रेम कर भी सकता है। तभी लोगों को यहाँ आके आश्चर्य लगता है कि इतना निस्वार्थ प्रेम धरती पर कहीं कौन करेगा। तभी उन लोगों को आश्चर्य लगता है यहाँ पर आकर, हमारे पास आकर के ना, यज्ञ में आकर के, mudhuban में आकर के।
फिर हमारे संकल्पों में अगर संकल्प सदा ही क्रोध के चलते हैं, नफरत के चलते हैं, तो प्रेम की बात ही नहीं है, एंट्री होती नहीं प्रेम की हार्ट तक। तो ये जो है इसे टीम कहते हैं, team, thoughts, emotions, attitudes and memories. तो ये माध्यम है जिसके द्वारा, मन माध्यम है जिसके द्वारा ये शक्ति हमारे अंदर जाती है। तो अगर हमारा मन स्वच्छ हो जाए, हमारी स्मृतियां, स्मृति में सिर्फ यही भर जाए, बाबा की बातें भर जाएं, बाबा की महिमा भर जाए, तभी कहते हैं बुद्धि योग से बाबा को याद करना है। तो मन में अभी हमें क्या, बुद्धि में क्या करना है? पहले बुद्धि है फिर मन है। तो बुद्धि में अगर हम बाबा को बिठा दें, अभी तक भी हमने बुद्धि में से बाबा, अपने माँ बाप को निकाल दिया क्या? लौकिक माँ बाप को निकाला है क्या? निकाला नहीं है। कमरा खाली हो तो दूसरा आएगा ना, है ना। अपने टीचर्स को निकाला नहीं है, अपने दोस्तों को निकाला है क्या? कमरा खाली हो तो फिर दूसरे को बिठा सकते हैं ना। अभी बहुत अंदर कंजेशन हो गई है बुद्धि में। कभी माँ की बात याद आती है, कभी बाप की बात याद आती है, कभी दोस्त की बात याद आती है, कभी टीचर की बात याद आती है। उसमें बाप की बात तो भूल जाती है, इसलिए निरंतर याद नहीं रहती है। तो अभी क्या करना पड़ेगा? कमरा खाली करना पड़ेगा ना। हम्म, बुद्धि रूपी कमरा खाली करेंगे? जिसका बुद्धि रूपी कमरा खाली है वो हाथ उठाओ। 90% खाली है। तो भगवान को पसंद नहीं है, पर ऐसा बाबा को पसंद नहीं है। बाबा तो कहता है सिर्फ मैं अकेला ही रहूंगा, ठीक है, दूसरा कोई रहना नहीं चाहिए। 10% भी दूसरा उसको पसंद नहीं है। वो बोलता है पूरा क्लब तो आप दूसरे, दूसरे ही रहे हैं, एक जन्म तो मुझे रख लो अंदर कमरे में ना, दूसरों को निकाल दो। तो देह और देह के सब धर्म, सर्व संबंध, सर्व पदार्थ, सर्व संभाव संस्कार, सबको त्याग करके मुझे अंदर बिठाओ। तब क्या होगा? एक्चुअली क्यों आज हम बीमार क्यों हो रहे हैं, कारण क्या? एक तो आत्मा की शक्ति वैसी कमजोर है ना, आत्मा 84 जन्म लेते लेते बिल्कुल कमजोर हो चुकी है, बैटरी बिल्कुल डाउन हो चुकी है। ऊपर से बुद्धि में दूसरे बैठे हैं, स्मृति में पुरानी बातें भरी पड़ी हैं, देह और देह के संबंधियों की बातें भरी पड़ी, एटीट्यूड में देह और देह के संबंध भरे पड़े हैं, भावनाओं में देह और देह के संबंधियों के प्रति भावना है, दूसरों के प्रति भावना नहीं है। जो हमारे संबंधी हैं, मेरा, मेरे, मेरे जो रिश्तेदार हैं संबंधी, उनके प्रति भावना है, दूसरों के प्रति संभावना नहीं है। संकल्प उनके ही चलते हैं। तो एनर्जी कैसे पहुंचे, हार्ट को शक्ति कैसे पहुंचे, ब्रेन को शक्ति कैसे पहुंचे, आंखों को शक्ति कैसे पहुंचे? तभी चश्मे लगे पड़े हैं, देखो ना, मुझे भी चश्मा लगा पड़ा है, है ना। दांत आधे नकली है ना, नहीं, कानों में सुनता है पता नहीं, नहीं सुनता है, है ना। सभी तो दृष्टियां, सभी सभी तो इंद्रियां खराब हो गई, नहीं हो गई। गर्दन टिकती नहीं है, कॉलर लगा हो चाहे, है ना, है ना। हाथ पैरों में दर्द, हार्ट काम नहीं करता, सांस पूरा चलता नहीं, मतलब बॉडी कहाँ, गाड़ी चलती नहीं, गाड़ी एकदम से खचाड़ा खचाड़ा गाड़ी कहते क्या बोलते हैं उसको, एकदम से बेकार गाड़ी हो गई, है ना। तो ये क्लीन करना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले क्लीनिंग यहां करनी है। क्या करना है सबसे पहले? बुद्धि का कमरा खाली करो। खाली करें अभी? हाँ, कभी खाली करेंगे? आज शाम को? हाँ चलो अभी खाली करें। चलो आधा मिनट में हम सब खाली करें। बुद्धि में से अपने माँ बाप को, लौकिक माँ बाप को, ठीक है, टीचर को, भाई बहनों को, लौकिक वाले भाई बहनों को, दोस्तों को अभी बुद्धि से निकालो। चलो आधा मिनट, चलो निकालते हैं। मैं भी निकालता हूं, आप भी निकालो। चलो सच्चे दिल से निकालना। हाँ, निकाल के फिर बाबा का आह्वान करके उसमें बिठाएंगे बाबा को, ठीक है। खाली हो गया कमरा खाली। अब एक बाप को बिठाओ, चलो अभी आह्वान करो बाबा का। बाबा आ गया कमरे में? बाबा आया कि नहीं आया अभी तक? आ गया? जिनके कमरे में बाबा आ गया हाथ उठाएं, ऊंचा हाथ उठाओ ना। जिनका नहीं आया हम समझेंगे नहीं, नहीं आया उनका, जो हाथ नहीं उठाएंगे। चलो वेरी गुड। अब बाबा आ गया तो बाबा क्या लेके आया साथ में?
है ना। ज्ञान का सागर है ना, पवित्रता का सागर है, शांति का सागर है, प्रेम का सागर है, सुख का सागर है, आनंद का सागर है, शक्तियों का सागर है, है ना। सुप्रीम सर्जन है। सबसे बड़े सेठ को बिठा लिया आपने, ठीक है, अपने कमरे में, कितना किराया मिलेगा? हम्म, है ना, क्या कह रहे हैं? तो जब उसको, हैं जी, किराया देते हैं ना, हाँ, तो अभी उनको बिठा लो मन में, बुद्धि में, अब बुद्धि योग उनसे लगा रहे बस, है ना। तो जब बुद्धि में बाबा आ गए तो स्मृति फिर उसके अनुसार परिवर्तन हो जाएगी। अब बाबा ही हमारी स्मृति परिवर्तन करेगा, फिर बाबा की मुरली हमारे मन में बैठेगी, नहीं तो मन में, मन में मुरली बैठती नहीं है। मुरली सुबह सुबह सुनी ना, कितनों को याद रहती है मुरली? यहां यहां बैठे बैठे याद है, कमरे से बाहर निकले मुरली गायब, है ना। तो स्मृति में परिवर्तन हो गया, फिर मुरली ठहरती है स्मृति में, सारा दिन मुरली याद रहती है, वरदान सारा दिन याद रहेगा, स्लोगन सारा दिन याद रहेगा, एक बल एक भरोसा, है ना, कंट्रोलिंग पावर, रूलिंग पावर, सर्वशक्तिमान, है ना, मास्टर सर्वशक्तिमान, तब याद रहेगा। याद के समय सेवा याद नहीं आएगी, है ना, दोनों का बैलेंस रहेगा, है ना। तब स्मृति में रहेगी, तब एटीट्यूड सबके प्रति क्या हो जाए, आत्मिक एटीट्यूड, एटीट्यूड हो जाएगा। सब आत्माएं हैं, सब हम एक बाप के बच्चे हैं, सबको वापस जाना है, जिसने जो किया उस सबका कल्याण हो, सबके प्रति शुभ भावना शुभकामना हो जाएगी, सबके प्रति संकल्प पॉजिटिव चलेंगे। फिर क्या होगा, ऑटोमेटिकली इन आंखों से क्या होगा, फिर कौन नजर आएगा इन आंखों से? अभी मन सब स्वच्छ हो गया, स्मृति भी स्वच्छ हो गई, वृत्ति भी स्वच्छ हो गई, भावना भी स्वच्छ हो गई और संकल्प भी स्वच्छ हो गए, शुद्ध हो गए, ट्रांस स्वच्छ माना ट्रांसपेरेंट हो गए। बुद्धि में बाबा, मन ट्रांसपेरेंट, कौन नजर आएगा अभी? तब मस्तक से बाबा नजर आएगा, तब आंखों से बाबा नजर आएगा, तब मुख से बाबा का ही बोल निकलेंगे, तब कानों में बाबा का ही बोल ही सुनाई देंगे, तब हाथों से वही कर्म होंगे जो बाबा करता है, तभी वरदानी मूर्त बनेंगे। नहीं, नहीं होगा ऐसे। तो तब ऑटोमेटिकली वो एनर्जी, ज्ञान। अब जिनको सिर में दर्द रहता है वो सिर में दर्द क्यों होता है बताइए? माताओं को सिर में दर्द होता है ना, सिर में दर्द क्यों होता है बताओ? फीलिंग में आ जाती है जब किसने इसने ऐसा बोल दिया, इसने ऐसा बोला, मेरी सास ने ऐसा बोल दिया, पति ने ऐसा बोल दिया, बच्चे ने ऐसा बोल दिया, नहीं, पुरानी बात याद आ जाती है। माइग्रेन का कारण क्या है? जो माइग्रेन होता है ना, जोर जोर सिर में दर्द होता है, ठप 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 जोर से होती है, उल्टियां आती हैं, क्या क्या कारण है? उन्हीं माताओं को या उन्हीं भाइयों को होता है जो बहुत सेंसिटिव होते हैं।
अगर इस ज्ञान के सागर में डूबी रहो तो जिनको सिर में दर्द की बीमारी है, जिनको बातें भूल जाती हैं, जिनको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, एपिलेप्सी है या और कोई दिमाग की बीमारी है, उनको क्या करना चाहिए? उनका इलाज क्या है? सारा दिन ज्ञान के सागर में डूबे रहें तो उनका सिर दर्द गायब हो जाएगा, उनके दिमाग की तकलीफ खत्म हो जाएगी। तो बार बार ये अभ्यास करें, सारा दिन लिखो मैं आत्मा हूं, मेरा पति आत्मा है, है ना, मेरा बच्चा आत्मा है। एक मैं इसमें ही बात, दादी जी ने एक बड़ी सुंदर बात कही थी युगलों की भट्टी में, कि जो कहते हैं ना ये मेरी युगल है, है ना, या ये मेरा युगल है, तो है तो किसका युगल? वो वो बाबा की युगल है ना। और किसी की युगल को अपनी युगल कहना अच्छी बात है क्या? बताओ, अच्छी बात है?
सर ये दिल्ली का एक सिंगर भाई है, बहुत अच्छे बाबा के गीत गाते हैं, तो ये बुलाना चाहते हैं, आप जब चाहें तो बुला सकते हैं सर।
अच्छा ठीक है, ओके, ठीक, बुलाओ, ओके, ठीक है। तो किसी की युगल को अपनी युगल कहना ठीक है क्या? गलत बात है ना? तो कहना चाहिए ऐसे? बोलो, जो जो समझते कहना चाहिए वो हाथ उठाओ। तो आज के बाद ऐसे नहीं कहना, ठीक है? हाँ, आत्मा की दृष्टि से देखना है ना आपस में, क्योंकि पवित्रता सबसे पहली फाउंडेशन है। बोल में पवित्रता चाहिए ना, मन में तो पवित्रता चाहिए, बोल में भी चाहिए ना, स्वप्न में भी चाहिए ना। तो हमारे हर कार्य व्यवहार में, हर बोल में एकदम हंड्रेड परसेंट पवित्र बोल होने चाहिए। अच्छा, बच्चे, बच्चा किसका है? वो बाबा का। किसी के बच्चे को अपना बच्चा कहना कैसे लगता है? अच्छी बात है? हम्म? माताएं करते मेरा बच्चा कहना नहीं मानता, ये नहीं करता, वो नहीं करता। आपका बच्चा कहाँ है? किसका बच्चा है? बाबा का बच्चा है ना। तो ये भी गलत बात हुई ना, पाप हुआ ना। तो ऐसे भी नहीं करना चाहिए, ठीक है? हम्म? तो बच्चे को क्या बोलना चाहिए? भाई, है ना। ये फीलिंग निकाल दो कि ये बच्चा है, ये पढ़ता नहीं है, ये ऐसा नहीं करता है, वैसा नहीं करता है। माताओं को सिर में दर्द क्यों होता है? इसी कारण तो होता है, नहीं? तो उनको ये समझो नहीं, इनका इसका पार्ट है, इसको जो बनना है वो बनेगा। इसको डॉक्टर बनना है डॉक्टर बनेगा, चपड़ासी बनना है चपड़ासी बनेगा, इसका जो भाग्य है वो बनेगा। और कोई बात समझानी तो बहुत प्यार समझाओ।
तो सिर की बीमारियां खत्म। तो मैं आत्मा हूं, ये भी आत्मा है, हम सब एक बाप की संतान है, आपस में भाई भाई हैं, हम सब पावन थे, अब पावन बन रहे हैं, और सबका अपना अपना पार्ट है। ये बुद्धि में बातें बार बार लिखते जाओ, लिखते जाओ, लिखते जाओ, लिखते जाओ, लिखते जाओ, तो क्या होगा? सिर दर्द की बीमारी खत्म और सब दिमाग की बीमारी खत्म। कोई आंखों में रोग है, कोई मुख में रोग है, नाक का, कान का रोग है, या स्किन का रोग है, या बीमारी बार बार, इन्फेक्शन बार बार होते रहते हैं, तो क्या करो? पवित्रता के सागर में डूब जाओ और सारा दिन डूबे रहो, तो क्या होगा? ये स्किन की बीमारी खत्म हो जाएंगी और बार बार इन्फेक्शन नहीं होंगे। फिर अगर सांस की बीमारी है, लंग्स की बीमारी है, है ना, सांस की बीमारी है या फेफड़ों की बीमारी है, तो क्या करो? किसमें डूब जाओ? शांति के सागर में डूबे रहो। जरा भी जल्दीबाजी करना छोड़ दो, बस सब काम बाबा करने वाला है, करण करावन हार है, मैं निमित्त हूं और मुझे जानबूझ के स्लो रहना है, फास्ट नहीं होना है। तो सांस की बीमारियां थोड़ी सी दवाइयों से ठीक होने लग जाएंगी, सांस अच्छा आने लगेगा, गहरा सांस आने लगेगा। अगर हार्ट की बीमारी तो क्या करना पड़ेगा? प्रेम के सागर में डूब जाओ, ठीक है, और सारा दिन डूबे रहो, तो फिर क्या होगा? क्या होगा? हार्ट की बीमारी ठीक होती चली जाएगी, ठीक है। ये अनुभव है छः साल का। छः साल से जब से रिसर्च प्रोजेक्ट शुरू हुआ है तो हमने ये देखा है कि जो लोग ये जो हार्ट के दिल वाले आते हैं, ये सब के सब सारा दिन ही इसी इसी चीज़ का अनुभव करते रहते हैं। फिर है आनंद, सुख, सुख, पेट की बीमारी है, लीवर की बीमारी है, खाना हजम नहीं होता, एसिड बहुत बनता है, तो क्या करो? सारा दिन सुख के सागर में डूबे रहो। अगर कुछ हार्मोन्स की प्रॉब्लम है, थायराइड की प्रॉब्लम है, या पेनक्रियास की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ है, तो क्या करो? आनंद के सागर में डूबे रहो। हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड से एक हार्मोन निकलता है, ग्रोथ हार्मोन। ग्रोथ हार्मोन दो तरह का होता है, एक ग्रोथ स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है, एक ग्रोथ इनहिबिटिंग हार्मोन होता है। दो तरह के हार्मोन निकलते हैं। तो जैसे बच्चा होता है ना, बच्चे में ग्रोथ हार्मोन ज़्यादा निकलता है, तो जल्दी जल्दी सेल्स डिवाइड करके और जल्दी नई सेल्स जल्दी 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 बनती हैं, और जो मरने की स्पीड है सेल्स की वो स्लो होती है, इसलिए बच्चा फ्रेश नजर आता है। और जब हम 25 साल के हो जाते हैं तो दोनों की बैलेंस बराबर हो जाता है।
नई सेल्स बनने की स्पीड और मरने की स्पीड बराबर हो जाती है, क्योंकि चिंताएं बढ़ जाती हैं। पच्चीस साल की उम्र आते आते तो आनंद कम हो जाता है, थोड़ा थोड़ा विकार आने लगते हैं जीवन में तो आनंद कम हो जाता है। और जैसे हम थोड़ा सा और विकारी बनते हैं और बुद्धि, और बुद्धि में चिंताएं बढ़ती हैं, आनंद और कम हो जाता है, तो ग्रोथ हार्मोन निकलना बहुत कम हो जाता है और मरने की स्पीड फास्ट हो जाती है, इसलिए हम बूढ़े हो जाते हैं। सतयुग में सारी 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 उम्र ही हमारा आनंद, आनंद के हार्मोन बहुत निकलते रहते हैं, ग्रोथ हार्मोन निकलता ही रहता है। तो हम क्या होते हैं, सारा उम्र ही जवान फ्रेश रहते हैं, बूढ़े होते ही नहीं है। ठीक बात है, हाँ जी, सोल कॉन्शियस रहते हैं, तो आनंद भी रहता है ना लगातार आनंद का। तो हमारा बूढ़े होने के कारण ही आनंद की कमी है। अगर हम सदा आनंद में रहें तो क्या होगा, बूढ़े होंगे क्या? आज भी हमारी दादी जी कितनी कितनी एक्टिव रहती हैं, कितना सबको उमंग उत्साह में लेके आती हैं। अस्सी पचासी साल के आदमी को इतना नहीं तो उमंग उत्साह होता है क्या? तो क्यों? क्योंकि आनंद का सागर से कनेक्शन है, सदा आनंद के हार्मोन निकलते ही रहते हैं, उनके उनका आनंद सबको, सारी सभा को आनंदित करता ही रहता है। और हम भी जैसे बच्चे बन जाते हैं, जैसे दादी देखो ना बिल्कुल बच्चे की तरह से करती है ना, है ना, तो हम हम भी कैसे महसूस करते हैं, जैसे हम भी छोटे बच्चे हैं, ऐसा है कि नहीं? तो आनंद के सागर में डूबे रहो तो क्या हो जाएंगे, हम सभी फ्रेश हो जाएंगे। जो इस ग्रुप में हार्ट के प्रोग्राम में जो आते हैं, दिल वाले आते हैं, साठ साल के होते हैं ना, वो अपने आप को चालीस साल का महसूस करते हैं, और चालीस साल वाले अपने आप को बीस साल का महसूस करते हैं। तो आप भी अपनी उम्र बीस साल कम कर सकते हैं, ठीक है, हम्म? अर्थात आप अगर बीस साल के तो अपने आप को गोदी का बच्चा समझ सकते हैं, ठीक है, ऐसा हो सकता है। हम्म? और अगर आपको हड्डियों में तकलीफ है तो आप शक्तियों के सागर में खो जाओ, है ना। बाबा से मुझमें शक्ति आ रही है, परखने की शक्ति आ रही है, आत्मा को परखने की शक्ति, देह में आत्मा को परखने की शक्ति आ रही है, शिव बाबा को परखने की शक्ति शक्ति आ रही है, ठीक है, समय को परखने की शक्ति आ रही है, मा, माया को परखने की शक्ति आ रही है, निर्णय करने की शक्ति आ रही है, अंदर लेते जाओ। विस्तार को सार में लाने की शक्ति आ रही है, समेटने की शक्ति आ रही है। आठों शक्तियां सबको याद हैं? कौन कौन सी शक्तियां होती हैं? शक्तियों के जोड़े हैं आपस में, युगल रूप है ना, ऐसे याद कर लेना उनको। परखना और निर्णय, परखेंगे तो निर्णय कर सकते हैं, नहीं तो परखेंगे नहीं तो निर्णय नहीं कर सकते हैं। समाना, विस्तार को सार में लाना और समेटना, ये दो जोड़ा है, ठीक है। सहन करना और सामना करना, सहन करेंगे तो सामना कर सकते हैं। समाना और सहयोग करना, जो समाएंगे तो सहयोग कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते। तो आठों शक्तियां ये हो गई, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ी सी बातें, पांच मिनट और मैं आपको पांच मिनट में और थोड़ी सी गहराई में ले जाता हूं इसकी बात, इस बात के बारे में।
कि इस तरह से तो अपनी शक्तियां प्रयोग करना। आत्मा के लिए बताया मैंने, मन का समय जो है, आत्मा को चार्ज करने का समय कभी है 4 से 5, और मन को स्वच्छ करने का समय क्या है? मन दूषित कभी होता है। जब हम उठते हैं सुबह सुबह लौकिक लाइफ में, तो सबसे पहले हम क्या लेते हैं? अखबार में क्या आता है? अखबार हमारे हाथ में, या तो रेडियो में न्यूज़ सुनते हैं या अखबार हमारे सामने आता है, ठीक है। अखबार में क्या होता है? कौन सी टीम होती है अखबार में? कैसी यादें होती हैं, कैसी एटीट्यूड होता है, कैसी भावनाएं होती हैं, और कैसी स्मृति, कैसे संकल्प उस अखबार खबर पढ़ने से कैसे कैसे संकल्प चलते हैं, नेगेटिव या पॉजिटिव? नेगेटिव या पॉजिटिव? नेगेटिव। टीवी में खबर देखो या अखबार में पढ़ो या रेडियो पे सुनो तो नेगेटिव ही चलेंगे ना। तो हमको सुबह 8 बजे तक, 8 बजे हमारी एड्रिनल ग्लैंड से चिंता वाले हार्मोन निकलते हैं, जिसे कॉर्टिसोल कहते हैं, स्टीरॉइड्स कहते हैं, वो 8 बजे निकलते हैं। जब हम 6 बजे, मान लीजिए 5 बजे, दुनिया में जब 5 बजे उठते हैं, 6 बजे उठते हैं, तो क्या करते हैं? उठते ही चाय पीते हैं, फिर वो अपना अखबार लेते हैं, अखबार पढ़ते हैं और फिर प्लानिंग करना शुरू कर देते हैं कि आज मुझे ये भी करना है, आज मुझे ये भी करना है, आज मुझे ये भी करना है, आज मुझे ये काम करना है, आज मुझे ये काम करना है। तो 8 बजे तक उनके मन में यही चिंताएं चलती रहती हैं और 8 बजे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हार्मोन निकल आते हैं। और ये स्टीरॉइड्स क्या करते हैं? हमारी हड्डियों को कमजोर करते हैं और जल्दी हमें बूढ़ा कर देते हैं। अगर हम 8 बजे तक अपने आप को बहुत शांत रखें और टीम जो है अपनी पॉजिटिव अंदर भरें, स्पेशली 7 से 8 का समय, हार्मोन निकलने से 1 घंटा पहले, अगर हमने अपने मन में टीम पॉजिटिव डाल लें, और पॉजिटिव टीम क्या कहां से मिलेगी हमें? मुरली से। मुरली में कौन सी टीम है, कौन सी स्मृतियां हैं, यादें कौन सी हैं? हम देवता थे, हमारे हीरे जवाहरात के महल थे, हम, है ना, हमारे पास पुष्पक विमान थे, पेट्रोल वाले नहीं, धुएं वाले नहीं थे, है ना। एटीट्यूड कौन सा है? सकारात्मक। सबका कल्याण हो, सबको संदेश मिले, सबको बाबा का संदेश मिले, सब बाबा के बच्चे बने। भावना कौन सी है? सबके प्रति आत्मिक भावना है, शुभ भावना, शुभ कामना मुरली में मिलती है ना। संकल्प कौन से हैं? शुभ संकल्प है, श्रेष्ठ संकल्प है।
तो ऐसी हमको मुरली से टीम पॉजिटिव सिर्फ मुरली से मिल सकती है और किसी अखबार से, किसी मैगजीन से नहीं मिल सकती है। और रोज मुरली सेंटर पे जाके सुन लें अगर, और मुरली सुनना भी बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर पे है। कारण क्या, हमारे घर में जो अभी एक मशीन बनी है, जैसे लाइफ फोर्स एनर्जी नापने की मशीन बनी है, उसके द्वारा लाइफ फोर्स एनर्जी नाप सकते हैं। घरों में जो लाइफ फोर्स एनर्जी होती है वो बहुत थोड़ी होती है, और सेंटर पर वातावरण योगयुक्त होने के कारण से वहाँ लाइफ फोर्स एनर्जी पंद्रह हज़ार बीस हज़ार होती है। तो जब हम हाई एनर्जी एटमॉस्फेयर में बैठ के मुरली सुनते हैं तो मुरली हमारे अंदर चली जाती है, नहीं तो मुरली बाहर ही रह जाती है। तो वहाँ मुरली हमें याद रह जाती है। और, और मुरली जब जो भी बहन मुरली सुनाती है वो बहन मुरली नहीं सुनाती है, बाबा उसके मुख द्वारा आकर के मुरली सुनाते हैं। तो खाली मुरली नहीं सुनते हैं, साथ साथ शक्तियों का प्रभाव भी होता है, तो प्रभाव शक्ति भी मिल जाती है। जो बाबा मुरली में बात कहते हैं वो मुरली धारण करने की शक्ति कहाँ से मिलेगी? जब मुरली चल रही है उसी समय। तो अगर सात से आठ हम मुरली सुने तो हमारी टीम पॉजिटिव हो गई, तो जो हार्मोन आठ बजे निकलेंगे वो बिल्कुल बैलेंस में निकलेंगे, थोड़े से निकलेंगे, और हम सारा दिन बहुत इजी काम करेंगे, टेंशन में आके काम नहीं करेंगे, जल्दीबाजी में आके काम नहीं करेंगे, और बूढ़े नहीं होंगे। इसलिए सात से आठ डेली मुरली सुनना आवश्यक है। सुबह कई लोग कहते हैं हम शाम को मुरली सुनेंगे। अब मुझे एक बात बताएं आप, आज आपको बहुत सारे काम हैं दिन में, आप सुबह सुबह उठे, आपको बहुत सारे काम करने हैं, सारा दिन बहुत बिजी, एक मिनट का भी आपको फुर्सत नहीं है। तो आप कहते हैं, आप क्या करते हैं, नहीं नहीं आज तो मैं बहुत बिजी हूँ, आज तो मैं स्नान नहीं करता हूँ, छोड़ो आज स्नान को, अच्छा नाश्ता भी नहीं करूँगा आज, चलो मैं ऐसे ऑफिस चला जाता हूँ। ऐसा करते हैं क्या? आज दुकान पे बहुत सारे बहुत सारे ग्राहक आने वाले हैं, आज मैं नाश्ता भी नहीं करूँगा और खाना भी नहीं खाऊंगा, मैं दुकान पे चला जाता हूँ। ऐसे करते हैं क्या? हैं? बल्कि उस दिन स्पेशल नाश्ता करते हैं, आज ज़्यादा कहाँ, आज उस दिन में काम करने को, खाना खाने का फुर्सत ना मिले, अभी जल्दी से अभी पूरा खाना खा लूँ, दिन में बहुत काम करना है। और हम क्या करते हैं, अरे आज तो बहुत काम है, आज चलो अमृत वेला मिस। अमृत वेला माना स्नान है ना, अमृत वेला माना स्नान, और मुरली माना भोजन। आत्मा का भोजन कौन सा है? मुरली। और आत्मा का स्नान कौन सा है? अमृत वेला। गंदगी सारी बाहर निकालनी ना। तो कितने भी बिजी हो, बच्चे की शादी क्यों ना हो, या कोई फंक्शन ना क्यों ना हो, या कोई मर गया हो तो भी कोई हर्जा नहीं, ठीक है। तो हमें क्या मिस करना चाहिए अमृत वेला?
क्या मुरली मिस करनी चाहिए? मुरली तो भोजन है। अगर मैं अपने को आत्मा समझता हूं तो मेरा भोजन क्या है? मुरली। अगर मैं अपने को आत्मा निश्चय कर, निश्चय है मुझे, तो मुझे मेरा मेरा स्नान क्या है? अमृत वेला। तो कभी मिस करना चाहिए? अगर मैं अपने आप को देह समझता हूं तो फिर तो मेरे को स्नान करना बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे खाना खाना बहुत आवश्यक है, नाश, नाश्ता करना बहुत आवश्यक है। अगर मैं अपने आप को आत्मा समझता हूं तो पहले पहले मुझे आत्मा का स्नान करना आवश्यक है, फिर देह का स्नान करना आवश्यक है। पहले पहले मुझे नाश्ता करना खुद आवश्यक है, फिर इस देह को खाना खिलाना आवश्यक है। ठीक बात है? तो बताइए, अपने आप में से कौन अपने आप को पक्का पक्का आत्मा समझता है, पक्का निश्चय बुद्धि आत्मा समझता है? हाथ उठाओ। पक्का? तो पक्का पक्का अमृत वाला पक्का करेंगे? स्नान रोज करेंगे ना, भोजन रोज करेंगे, भूखा प्यासा तो नहीं रहेंगे, है ना? तो ये पक्का करना है, ठीक है? अमृत वेला और और सोते समय चार्ट चेक करना, ये बहुत आवश्यक है। एक बात मैं बहुत लास्ट में ये बात कहूं आपको कि मैंने पता है ना, एक मशीन बनी है जिसके द्वारा पता लगा है अगर हमारी एनर्जी पच्चीस हजार हो जाए तो हम शरीर से मुक्त हो सकते हैं। मतलब शरीर में ऐसा फील कर शरीर में रहते हुए शरीर में है ही नहीं, अपने आप को फरिश्ता महसूस करते हैं। सात हजार की एनर्जी हमको इस शरीर को चलाने के लिए आवश्यक है। पच्चीस हजार पे हम ऐसा महसूस करते हैं हम फरिश्ता हैं, मतलब देह से मुक्त हैं, अर्थात देह के बंधन हमें अपनी तरफ खींचते नहीं है। देह का बंधन, संबंधों का बंधन, स्वभाव संस्कार का बंधन हमें अपनी तरफ खींचता नहीं है। देह के पदार्थों का बंधन हमें अपनी तरफ खींचता नहीं है। तो हम अभी हम अभी हम क्या करते हैं, अमृत वेला योग करने बैठते हैं ना, सात हजार से उठे और पच्चीस हजार हमें फरिश्ता स्थिति का अनुभव करना है, तो हम अनुभव करते हैं मैं आत्मा हूं, अंदर अंदर रिपीट करते हैं ना, मनन करते हैं ना, योग करते हैं। तो जैसे जैसे हम पॉजिटिव संकल्प करते हैं हमारी एनर्जी बढ़ती जाती है। तो सात हज़ार से आठ हज़ार हो जाती है, नौ हज़ार, दस हज़ार, चार बज के पच्चीस मिनट पे हो गई बारह हज़ार, है ना। फिर चार बज के चालीस मिनट होते तो हमारी शक्ति बीस हज़ार हो जाती है, और चार बज के चवालीस मिनट पे हमारी शक्ति कितनी हो जाती है, पच्चीस हज़ार। तो जैसे ही हम यूं करते हैं ना, बस अभी बाबा की गोद में पहुंचे और पहुंचे और चार बज के पैंतालीस मिनट हो गए, तुरंत नीचे आ जाते हैं, बस अभी पूरा।
कल्याण के संजय भाई तुरंत कल्याण फ़ोन में फ़ोन करें।
एक कल्याण के संजय भाई तुरंत कल्याण में फ़ोन करें, संजय भाई कल्याण के, उनका उनके लिए अर्जेंट कॉल है।
ठीक है। तो अब ये समझिए आप, हम बाबा की गोद में जाएं, उसके बाद हमें आगे भी जाना है, परमधाम में जाना है। बाबा सूक्ष्म सूक्ष्म वतन में बैठा है, वहां विक्रम विनाश नहीं होते हैं, वहां रूह रिहान करते हैं। विक्रम विनाश हमारे बीज रूप स्टेज में होते हैं। और मान लीजिए आप एक सेकंड के लिए बीज रूप स्टेज में भी चले गए तो विक्रम विनाश हो जाते हैं। आपने दूध आपके घर में आया और दूध आप स्टोव पे रखा, अपने गैस पे रखा और उतार लिया, दूध गर्म हो गया, कीटाणु मर गए दूध के? बताइए, मरे? नहीं मरे ना, मर गए। माताएं अनुभव बताएंगे। दूध गैस पे रखा और उतार लो, दूध गर्म हो गया, बच्चों को पिला दो, अभी पिलाएंगे बच्चों को ऐसे? तो यही हालत हम करते हैं, इसलिए हमारे विक्रम विनाश नहीं होते हैं। रोज के रोज वही हालत, रोज गुस्सा संकल्प करते गुस्सा नहीं, आज क्रोध नहीं करेंगे, फिर भी क्रोध आ जाता है। आज ये नहीं करेंगे फिर भी हो जाता है। आज जल्दी नहीं करेंगे फिर भी जल्दी हो जाती है। क्यों नहीं, क्यों ऐसा हो रहा है? कारण यहाँ है। तो सोने से पहले इसके लिए बहुत सिंपल सी करेक्शन है। सोने से पहले आप अपना चार्ट भर लो। चार्ट भर के जो कोई गलती हुई बाबा को बता दो, बाबा आज मुझसे ये गलती हुई है, बाबा आज अपने दिन को स्कैन कर लो, सुबह से लेकर शाम तक, चार से पाँच, पाँच से छः, छः से सात, सात से आठ, स्कैन करो, आज मेरी ये गलतियाँ हुई हैं। तो स्कैन करके और जहाँ जहाँ गलती हुई उसको नोट करके बाबा को बताओ, बाबा ये आज मुझसे गलती हुई, बाबा आज से मुझे इसको माफ़ करना, आगे से मैं ऐसा नहीं करूँगा। दृढ़ संकल्प से बाबा को बोलो। और हो सके तो घंटे घंटे का चार्ट रखो, जैसे हम लोग अपने अपने जेब में रखते हैं ना, हम लोग देखिए हमारे पास चार्ट ना हर घंटे का चार्ट रहता है, है ना, और घंटे घंटे हम भरते रहते हैं, इस घंटे में कितनी देर सोल कॉन्शियस रहे, कितनी देर पक्का पॉजिटिव हमने बहुत स्ट्रांग मतलब ज्वाला स्वरूप का योग किया, कितनी देर हमने चलते फिरते योग किया, घंटे घंटे का चार्ट रखते हैं। और फिर शाम गलती होती गलती भी नीचे लिख देते हैं, आज ये अभी गलती मुझसे हुई। तो फिर हम लोग शाम को चेक कर लेते हैं, और चेक करने के बाद फिर दस मिनट बाबा की याद में बैठ जाओ, पावरफुल याद में बैठो। और याद में बैठे बैठे क्या होगा, शक्ति धीरे धीरे ऐसा फील करो, जो आपका बेड है ना, बेड क्या है आपकी, आपका बेड क्या है जिस बेड पे आप सोते हो, वो बेड है आपकी गैरेज, है ना। वो बेड, वो कार है ना, ये बॉडी कार है, कार को कहाँ रखो, गैरेज में रखो, ठीक है। और आप भी गैरेज में सो जाओ, ऐसा। आपका आपका बेडरूम कौन सा है? सूक्ष्म वतन। और और बेड कौन सा है? बाबा की गोद, ठीक है। तो बाबा की गोद में जाने के लिए क्या करना, पच्चीस हजार एनर्जी चाहिए, तो याद करते करते बाबा की गोद में चले जाओ, ठीक है, और वहां जाके सो जाओ। तो अपने आप बॉडी तो यहाँ सो जाएगी बेड पे, और आप ऊपर जाके सो जाओ। और गैरेज में सो गए तो क्या होगा, फिर तो मच्छर काटेंगे, गर्मी लगेगी। गैरेज में खिड़की होती है क्या? खिड़की तो नहीं होती, होती है खिड़की? नहीं होती ना। देह में सोना माना गैरेज में सो जाना। तो बाबा की याद में सोना माना ऊपर जाके सो जाओ। पच्चीस हजार पे सो गए, पच्चीस हजार पे जब सोएंगे तो सुबह कितना मिलेगा? उठेंगे तो कितना कितना मिलेगा? आप अपनी अलमीरा में पच्चीस हजार रुपये डाल के सो जाओ, सुबह कितना मिलेंगे? चौबीस हजार, पच्चीस से मिलेगा ना। चोर ने रात में नहीं आवे तो पच्चीस से मिलेगा। तो जब आप रात उठेंगे सुबह सुबह तो क्या होगा? उठते ही योग में बैठना है। तो पच्चीस से तुरंत आप पचास, पचहत्तर, एक लाख माना बीज रूप स्टेज, और फिर आपके विक्रम विनाश होंगे। फिर चार बज के दो मिनट पे आप एक लाख में पहुंच जाएंगे, और चालीस मिनट आप फिर आपका योग होगा ऐसा पावरफुल विक्रम विनाश करने वाला, तब विक्रम विनाश होंगे। ये बीमारियां भी क्यों आती हैं? पुराने जन्मों के हुए पाप कर्म, इसलिए बीमारियां आती हैं। तो विक्रम विनाश होंगे तो बीमारियां अपने आप कम हो जाएंगी। ठीक बात है। और जब आप एक लाख की स्थिति में जब आप योग करेंगे तो विक्रम, विक्रम सिर हल्का हो गया, बोझ कम हो गया। और फिर जब आप मुरली सुनने जाएंगे, स्नान करेंगे, नहाएंगे तो, तो आपका क्या होगा? फिर ऑटोमेटिकली आपकी स्थिति मुरली में भी आपकी स्थिति पच्चीस हजार की, फरिश्ता बन के मुरली सुनेंगे, मुरली अंदर जाएगी। सात हजार पे मुरली अंदर नहीं जाती है, आठ हजार पे मुरली अंदर नहीं जाती है। फिर सारा दिन स्थिति भी ऐसी रहेगी, फरिश्ता स्थिति जैसे, सबको अपने आप शांति मिलती रहेगी आपसे, सब लोग आपकी महिमा करेंगे, सब लोग आपको देवता रूप में देखेंगे। चलन और चेहरे से चलन और चेहरे से बाबा प्रत्यक्ष होगा, बाबा दिखाई देगा, और आपके आसपास एक ऑरा बन जाएगा, वो आपकी सब चीजों से रक्षा करेगा। किसी की बुरी दृष्टि से, बुरी वृत्ति से, बुरे संकल्पों से, बुरे बोल से, वातावरण में जो खराब चीजें उससे आपकी रक्षा होती रहेगी। और बाबा छत्र छाया के रूप में आपके साथ सदा ही रहेगा, हमारे साथ सदा रहेगा, नहीं रहेगा? रहेगा ना। ठीक है। तो सोने से पहले चार्ट जरूर चेक करना और दस मिनट याद करके फिर कहां सोना? ऊपर। पक्का? जो आज से सोएंगे वो हाथ उठाओ, और जो सुबह सुबह अमृत वेला पावरफुल करेंगे वो सब करेंगे ना, अमृत वेला, मुरली और ये। और बार बार जिसको जो रोग हो उसका तरीका मैंने बता दिया, ठीक है, राइट। तो इतना ही सिर्फ अभ्यास करेंगे तो आप सब के सब सदा स्वस्थ, इस जन्म में, पहले जन्म में सदा स्वस्थ, सदा समृद्ध और सदा सुख से रहेंगे। ओम शांति।